Hello guys, welcome back to my channel styling with sunita. I hope आप सभी अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। सो, आज का होल वीडियो होने वाला है स्पेशल, आप सभी के लिए स्पेशल लेकर आई हूँ मैं। और जैसा कि हर बार यही कोशिश रहती है मेरी कि आप सभी को कुछ ना कुछ यूनिक लेके आऊँ। सो इस होल वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा गाइस। सो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट मैंने परचेज़ किया एक Designer Blouse, बहुत ज़्यादा प्यारा लगा मुझे ये ब्लाउज़। इसके कलर ऑप्शन आपको इतने सारे मिल जाएंगे, आप कोई से भी कलर का चूज़ कर सकते हो, लेकिन थोड़ी सी कॉस्टली है ब्लाउज़ की। तो दिखाती हूँ मैं आपको ब्लाउज़। तो मुझे येलो कलर में चाहिए था, मेरे पास ऑलवेज सारे कलर हैं। तो गाइज़ बताइएगा अगर आपको मेरी ब्लाउज़ कलेक्शन सारी देखनी है तो मैं एक दिन सारे ही ब्लाउज़ की होल वीडियो शूट करूँगी। बहुत ज़्यादा मैंने कलेक्शन कलेक्ट की हुई है। तो चलिए दिखाती हूँ। येलो कलर में है ये। तो येलो कलर मेरा कुछ मतलब एक साड़ी है, उसके साथ मैंने कॉम्बिनेशन लगाया है, बहुत ही प्यारा लगा मुझे ये। और इसका पैटर्न देखोगे ना, Designer Blouse है। इतना तो आप अगर मैं स्टिच भी कराने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है। तो ये एक मिनट, बाल कहाँ जा रहे हैं मेरे, तो देखिए चलिए, तो देखिए कितना प्यारा ब्लाउज़ है और इसका पैटर्न देखिए, Designer Blouse है और इतना प्यारा लगा मुझे। मैं एक बार पिक्चर देखने के बाद मैंने तुरंत ही इसे ऑर्डर कर लिया आपके लिए। तो देखिए कुछ यूनिक, जैसे फेस्टिवल के लिए कुछ यूनिक पहनना चाहते हो, इसके साथ ऐसा है, ये कलर येलो ऐसा है कि आप इसके साथ कोई सी भी साड़ी अगर मैच करते हो तो सारे ही कॉम्बिनेशन अच्छे लगेंगे, इसलिए मैंने येलो कलर मैच लिया है। तो देखिए इस टाइप से नेक आपको वी मिल जाएगा। तो साइज़ थोड़ा इशू है, साइज़ आपको ये 38 में था और मुझे तो मैंने ये 38 में ही मंगाया, तो बाकी ये फिटिंग हो जाएगी। तो गाइस देखते हैं, फिटिंग तो हो जाएगी। हाँ तो देखते हैं कैसे फिटिंग करते हैं और मैं आपको ट्रायल में क्लियर कर दूंगी। अगर आप देखिए इस टाइप से ब्लाउज़ है और ये इसका बैक है। चलिए इसके फ्रंट की बात करते हैं। फ्रंट में पूरा ही सीक्वेंस वर्क है, थ्रेड वर्क है। स्लिप्स आपको हाफ में मिल जाएंगी, पूरी एल्बो तक मिलेंगी, स्लिप्स में कोई इशू नहीं है।
खड़ी रहना, हिलेगा नहीं।
और साइ पाइपिंग लगाई गई है, देखिए इस टाइप से पूरी फिनिशिंग से। ब्लाउज में बिल्कुल फिनिशिंग का बिल्कुल ध्यान रखा गया, कोई भी इशू नहीं है। पहनने का बाद बिल्कुल भी कहीं से आपको चुभेगा नहीं, क्योंकि मैंने ट्रायल में किया है, बिल्कुल भी चुभा नहीं। तो देखिए इस टाइप से स्लिप्स मिल जाएंगी। तो इतना प्यारा लग रहा है ये ब्लाउज। तो इत-, इसमें दो खासियत मुझे इसलिए लगी, एक तो ये इसका कुछ यूनिक पैटर्न, तो गाइज़ ये आपको नेक थोड़ा वी लग रहा है, लेकिन इतना डीप है नहीं। तो देखिए इस टाइप से वी है और नीचे की साइड में आपको इस टाइप से पैटर्न मिल जाएगा। तो ये कुछ यूनिक था। और बैक साइड दिखा देती हूँ, बैक साइड ये हुक से अटैच किया हुआ है। तो देखिए इस टाइप से ये ओपन हो जाएगा और नीचे की साइड से भी आप इसे ओपन कर सकते हो। सो देखिए इस टाइप से ओपन हो जाएगा और आपको इसमें पैडेट मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लगाए गए हैं। तो ऐसा नहीं है, रेंज के अकॉर्डिंग, जैसा कि मैंने बताया रेंज के अकॉर्डिंग बिल्कुल थम्स अप है इस ब्लाउज़ के लिए। और इसके कलर ऑप्शन आप कितने भी, मतलब काफ़ी अच्छी, एक मिनट, हाँ देखिए तो गाइस देखिए अंदर से कितनी फिनिशिंग की गई है। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि अंदर से फिनिशिंग नहीं मिलेगी, बिल्कुल फिनिशिंग की गई है। तो रेट तो इस पर काफ़ी मेड इन इंडिया है, ये काफ़ी ज़्यादा डाले हुए हैं, लेकिन है नहीं, रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा आया, लेकिन है थोड़ा कॉस्टली। तो उसके अकॉर्डिंग मुझे नहीं लगा कि ये ब्लाउज़ बिल्कुल, जब मैं आपको ट्रायल करूँगी तो आप देखिएगा किस टाइप से मैंने इसे ट्राई किया है। तो आप इसके साथ कुछ भी ट्राई कर सकते हो, लाइट मतलब कोई सी भी डार्क कलर में, लाइट कलर में कोई सी भी साड़ी इसके साथ मैच कर सकते हो। तो ये है मेरा फर्स्ट ब्लाउज, मेरा फेवरेट। सो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो यहीं पे लाइक ज़रूर कीजिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो चलिए दिखाती हूँ नेक्स्ट मैंने क्या परचेज़ किया है। नेक्स्ट है एक क्रॉप टॉप। तो गाइज़ मैंने ये क्रॉप टॉप नहीं है तो ये क्रॉप टॉप, लेकिन मैंने ब्लाउज़ की तरह यूज़ करने वाली हूँ। सो देखिए इस टाइप से ये स्ट्रेचेबल है, तो ये मैंने वियर भी किया था तो इसलिए पहले सीधा कर लेती हूँ। और ये दोनों ही मैंने वाइट में परचेज़ किए हैं। तो देखिए इनका बेनिफिट ये स्ट्रेचेबल होते हैं। तो देखिए, तो देखिएगा गाइज मैं इसे मतलब किस किस साड़ी के और कैसे मतलब कॉम्बिनेशन बना के वियर करती हूँ। तो इस इनका फ़ायदा ये है, और इस फुल स्लीव्स में है तो इसलिए मुझे ज़्यादा बेटर लगा, क्योंकि मुझे काफ़ी टाइम से मैं फुल स्लीव्स में कुछ ना कुछ ढूंढ रही थी कि ब्लाउज़ मिले। ब्लाउज़ तो बहुत ही कम मिलते हैं फुल स्लीव्स में, तो ज़्यादातर कट स्लिप या हाफ स्लिप्स में ही मिलते हैं। तो देखिए फुल स्लिप्स में है और फैब्रिक ऐसा है इसका स्ट्रेचेबल, ये क्रॉप टॉप है। तो पिक्चर में आपको पूरा ही पैटर्न क्लियर हो जाएगा। रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। अगर आप इसे क्रॉप टॉप में ऑर्डर करना चाहते हो तो उसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हो, लेकिन मैंने ये ऑर्डर किया ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग, तो मैं इसे ब्लाउज़ में यूज़ करने वाली हूँ। तो आप किसी भी तरह से इसे क्रैप कर सकते हैं। तो ये देखिए इस टाइप से इसका फ्रंट है एंड ये इसका आपको बैक, बैक मिल जाएगी। सिंपल सोवर बैक है और फैब्रिक है स्ट्रेचेबल, कुछ यूनिक फैब्रिक है। फैब्रिक देखती हूँ मैं, तो स्ट्रेचेबल आप इजी से वियर कर सकते हो। और साइज़ मैंने इसमें मंगाया है मीडियम, बिल्कुल परफेक्ट आया साइज़। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग ही परचेस कीजिएगा। तो नेक्स्ट दिखाती हूँ, नेक्स्ट भी मैंने एक क्रॉप टॉप ही मंगाया है, लेकिन ये थोड़ा सा कलर वो ऑफ वाइट था, ये बिल्कुल वाइट है। तो गाइज़ ये भी एक मैं ब्लाउज़ की तरह ही यूज़ करने वाली हूँ। तो ये मुझे सबसे ज़्यादा लगा इसका लुक। तो देखिए इस टाइप से आपको ये क्रॉप टॉप मिल जाएगा, पता नहीं। <laughs> तो देखिए इस टाइप से नेक है इसका, आप इसे shoulder में ऐसे भी वियर कर सकते हो। किस टाइप से वियर करते हो वो आप पे डिपेंड करता है। सो इस टाइप से ये मिल जाएगा और ये आपको डोरियाँ मिल जाएंगी बैक साइड में, आप जैसे कि फ्रिल बनाने के लिए, तो आप इसे इस टाइप से क्रैप कीजिएगा। और ये तो गाइज़ इसके बारे में ज़्यादा मैं बोलूँगी नहीं, जैसे मैं स्टाइल करूँगी आप देखना। इसके साथ प्लेन साड़ी बिल्कुल परफेक्ट लगेगी। तो ये सारी ही आ, ये क्रॉप टॉप मेरी डॉटर ने ऑर्डर किए थे कि ब्लाउज़ की जगह ये क्रॉप टॉप ट्राई कीजिए। तो देखिए फिर इसमें बाजू में आपको फ्रिल मिल जाएंगी, तो ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे। फ्रिल मिल जाती है तो बिल्कुल ही परफेक्ट आ जाता है। और ये है आपको ये पैटर्न एक बार मैं दिखा देती हूँ किस टाइप से बंद होगा। हम्म, हम्म, इस टाइप से ये बैक साइड की साइड में आएंगे, ये फ्रंट पे नहीं आएंगे। तो देखिए अभी तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा, इस टाइप से आ जाएगा ये पिक्चर में पूरा ही मेंशन हो जाएगा, बाकी ट्रायल में पूरा क्लियर हो जाएगा।
Okay, okay.
तो गाइज़ ये ही थी ब्लाउज़ की कलेक्शन। अब दिखाती हूँ मैं कुछ यूनिक जो मैंने परचेज़ किया है, दिखाती हूँ मैं क्या। तो देखिए, तो ये मैंने जावेरी पैरल्स के ज्वेलरी सेट ऑर्डर किया है। इतना प्यारा लगा मुझे, मैं इसे बहुत टाइम से वॉच कर रही थी, आखिरकार मैंने इसे ऑर्डर कर ही लिया। तो मैंने सोचा आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। तो देखिए, तो ये है जावेरी। लेकिन मुझे जावेरी का मतलब ये तो अच्छा लगा, लेकिन बॉक्स भी देना चाहिए था, ये डब्बे में क्या दे दिया इन्होंने। तो देखिए ये है हमारी जावेरी का, ओहो निकल गया, कोई बात नहीं, मैं निकाल के ही दिखा देती हूँ आपको। तो देखिए इतना प्यारा लगा मुझे। चलो मैं आपको पन्नी से भी निकाल के दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। तो जावेरी की जितनी भी मैंने मतलब ज्वेलरी देखी सारी ही इतनी प्यारी है। देखिए कितना ये चोकर सेट है एक, और इतनी फिनिशिंग से आपको बिल्कुल भी इसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। एक मिनट मैं ऐसे करके दिखा देती हूँ। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा मेरे दिल मतलब मैं समझ नहीं सकते आप कि मैं कितने टाइम से इस ज्वेलरी को वॉच कर रही थी और मैंने सोचा चलिए अब फेस्टिवल आ रहे हैं तो उसके लिए मैं ऑर्डर कर देती हूँ और मेरे पास इस कलर की साड़ी है तो उसके लिए भी और आने वाले फेस्टिवल में मैं वियर करूँगी तो आप देखिएगा ज़रूर। तो चलिए ये तो हो गई इसकी पूरी ही नीचे इसमें आपको पैरल मिल जाएँगे। देखिए कितने फिनिशिंग से पैरल लगाए गए हैं। तो ये कलर ऑप्शन मैंने ग्रीन में चूज़ किया। I think इसके कलर आप देखना हो सकते हैं। मुझे ग्रीन में ही चाहिए था तो मैंने ग्रीन में ऑर्डर किया है और साइडों में मोतियों की इन्होंने इस टाइप से बनाया गया। तो मैं आपको एक बार लगा के दिखा देती हूँ, हल्का सा दिखाती हूँ। वैसे तो ट्रायल में आप देख ही लोगे। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। चोकर सेट तो मेरे ऑलवेज पर मतलब फेवरेट रहते हैं। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ, इसके साथ आपको रिंग मिल जाएगी, इसी सेम पैटर्न की रिंग मिल जाएगी। तो ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ इस टाइप से देखिए। और ये है आपको इयरिंग्स मिल जाएंगे। तो गाइज़ ये अटैच हैं तो मैंने निकाले नहीं अभी, तो मैंने सोचा कि अभी मैं मतलब निकालना नहीं चाहती, चलो आपके लिए, लेकिन मैं निकालूंगी ज़रूर। ऐसा तो नहीं है कि मैं बिना हम्म। लेकिन बॉक्स में देते तो ज़्यादा बेटर रहता, फिर सेफ रहते हैं ना बॉक्स में। तो देखिए गाइस इस टाइप से आपको ये इयरिंग्स मिल जाएंगे। बिल्कुल लाइट वेट है, ऐसा नहीं है ज्वेलरी हैवी देखने में है, लेकिन बिल्कुल लाइट वेट है, बिल्कुल आपको वियर करने पे बिल्कुल लाइट लगेगी। तो इस पे तो बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा। तो आप ट्रायल में देखिएगा तो मैं इसके साथ कौन सी साड़ी क्रैप करती हूँ या सूट क्रैप करती हूँ। बाकी थोड़ा रेंज हाई है उसकी, लेकिन रेंज के अकॉर्डिंग मैं इसे बिल्कुल थम्स अप देती हूँ। सो चलिए गाइस दिखाती हूँ नेक्स्ट कि मैंने क्या परचेज़ किया। तो ये मैंने Myntra से परचेज़ किया, कुछ ना कुछ यूनिक, जैसे कि अब फेस्टिवल आएंगे उनके लिए तैयारी तो करनी है, तो आप भी तैयारी कीजिए और मैं भी तैयारी कर ही रही हूँ आप सभी के लिए। तो देखिए ये मैंने कुछ लिपस्टिक ऑर्डर किए हैं, तो ये मतलब सेल में चल रही थी, मैंने फटाफट क्रैप की। तो देखिए सबसे ज़्यादा प्यारा लगा मुझे इनका बॉक्स, किसी के साथ इतना प्यारा बॉक्स आता है। तो देखिए इसमें कलर ऑप्शन आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे, तो मुझे ये कलर ज़्यादा बेटर लगे तो मैंने ये यूज़ अभी नहीं किए हैं गाइज, मैं बता देती हूँ आपको। तो जैसा कि मैं यूज़ करूँगी तो इस इनका रिव्यू मैं ज़रूर दूँगी आपको, कैसी निकली हैं कैसी नहीं है। तो फर्स्ट टाइम मैंने ये लिपस्टिक मतलब ऑर्डर की हैं। तो ब्रांड तो पता नहीं कौन सी है, मैट, ये मैट लिक्विड लिपस्टिक हैं, कौन सी है ब्रांड देखना जैसे HANDYAN। तो देखिए HANDYAN मतलब फर्स्ट टाइम ऑर्डर की है मैंने। तो गाइस देखिए इस टाइप से मैं एक, एक लिपस्टिक आपको दिखा देती हूँ। कलर ऑप्शन काफ़ी हैं इसमें। तो इस टाइप से ये मैट में मिल जाएगी। तो ये मैं आपको एक दिखा देती हूँ।
तो देखिए गाइस, इस टाइप से कलर बहुत प्यारा लगा मुझे ये, मतलब कलर तो सारे ही ज़्यादा अच्छे लगे मुझे। और मैट में है तो मैट में लॉन्ग लास्टिक होता है। इसके मैट लिपस्टिक लगाने से पहले आप इसमें थोड़ा सा वो लगाना, क्या कहते हैं, अरे यार क्या कहते हैं, भूल जाती हूँ, ओहो, lip balm. So guys, lip balm use कीजिए, उसके बाद मैट लिपस्टिक यूज़ कीजिए, तो आपके लिप्स को कोई भी हार्म नहीं होगा। आप इजी से मतलब लिपस्टिक को मतलब काफ़ी लॉन्ग लास्टिक चल सकती है। तो देखिए ये ड्राई होने लगी है इस टाइप से, कितना प्यारा कलर है। सारे कलर तो नहीं दिखाऊंगी मैं क्योंकि हाथ गंदा हो जाता है, मुझे पसंद नहीं है ज़्यादा लिपस्टिक। <laughs> तो देखिए गाइस, इसमें कलर आप देख सकते हो। मैं आप इन सभी का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। आपको कुछ भी इसमें से ब्लाउज परचेज करना है, क्रॉप टॉप पसंद आया है, ज्वेलरी पसंद आई है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। सो मिलते रहेंगे। Thank you for watching, bye bye.